हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो हमारा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 को संक्षेप में समझाइए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो ये क्वेश्चन है, इसका आंसर मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम आंसर में लिखेंगे कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 भारत में शिक्षा के क्षेत्र में सुधार की दिशा में एक महत्वपूर्ण नीति थी। इसका मुख्य उद्देश्य था शिक्षा के क्षेत्र में समानता, गुणवत्ता और न्याय को सुनिश्चित करना तथा शिक्षा को समृद्धि और समर्पण की दिशा में बढ़ावा देना। इस नीति के संक्षेप में कुछ मुख्य बिंदुएँ शामिल हैं। तो सबसे पहले हम हेडिंग डालेंगे अनिवार्य शिक्षा। तो इसमें हम लिखेंगे राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 ने अनिवार्य शिक्षा को पुनर्निर्धारित करने का प्रयास किया ताकि समस्त बच्चे मौखिक साक्षरता और आधुनिक शिक्षा में सक्षम हो। फिर नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगी गुणवत्ता में सुधार। तो इसमें हम लिखेंगे नीति ने शिक्षा में गुणवत्ता को बढ़ावा देने के लिए नई शिक्षा केंद्र, शिक्षा संस्थानों के विकास और शिक्षकों की तैनाती को प्रोत्साहित किया। फिर नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगी उच्च शिक्षा में सुधार। तो इसमें हम लिखेंगे नीति ने उच्च शिक्षा में सुधार के लिए नए विश्वविद्यालय और कॉलेजों की स्थापना और उनके विकास की दिशा में कई उपायों की बात की। फिर आगे हम नेक्स्ट हेडिंग लिखेंगे तकनीकी और व्यावसायिक शिक्षा। तो इसमें हम लिखेंगे नीति ने तकनीकी और व्यावसायिक शिक्षा को महत्वपूर्ण बनाने के लिए प्रयास किया और उद्यमिता की स्थापना को प्रोत्साहित किया। फिर नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगी अंतर्विद्यालयीय शिक्षा। तो इसमें हम लिखेंगे नीति ने अंतर्विद्यालयी शिक्षा को मजबूत करने और विद्यार्थियों को विभिन्न क्षेत्रों में नौकरी प्राप्त करने के लिए तैयार करने के लिए प्रयास किया। तो दोस्तों ये था इस क्वेश्चन का आंसर। और मैंने आप लोगों के लिए एक WhatsApp Group भी बनाया हुआ है जिसका लिंक जो है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपको हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and have a good day.